तो आज किचन में कुकर की सीटी में क्या बन रहा था? तो बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी। तो यहाँ पर हरजप और उसकी दादी कह रही थी एक दूसरे से बात कर रहे थे कि आज मैं सब्ज़ी बनाऊँगा, आज मैं। दादी मुझे ये करने दो। तो, तो इनकी बातें साइड में रखते हैं और तड़के की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हमने सरसों का तेल डाल दिया है, सरसों के तेल को गर्म करेंगे और कुकर में थे राजमा जो कि हमने पहले से ही भिगो कर रखे हुए थे चार पाँच घंटे पहले। उसके बाद इसमें डाला हमने ज़ीरा और ज़ीरे जब भुन जाएगा तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे थोड़ा सा लहसुन। लहसुन यहाँ पर अच्छी क्वांटिटी में है, आपको मोटी मोटी दस कलियाँ तो इसमें डाल ही लेनी है और यहाँ पर मैंने इसको बिल्कुल बारीक चॉप्ड करके रखा हुआ था। अच्छे से इसको ना ब्राउन करेंगे। राजमा में भी अगर जो हमारा लहसुन है अच्छे से ना पका हुआ हो तो उसका जो टेस्ट है ना बहुत अच्छा नहीं आता। तो ये देखिए बिल्कुल ब्राउन सा हो चुका है, काला नहीं करना ज़्यादा। उसके बाद यहाँ पर पीसा हुआ हम डालेंगे प्याज, आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर एक कटोरी भरकर प्याज तो होगा ही। तो इसको भी बहुत अच्छे से आपको ना सोते करना है ताकि इसका भी कच्चापन ना रहे। वैसे भी ना बच्चों के मुँह में बहुत सारी कई बार चीज़ें आती हैं, उस वजह से आपको प्याज वगैरह, टमाटर वगैरह ये कद्दूकस कर लेना चाहिए। हम तो कई बार क्या करते हैं, लहसुन को भी अच्छे से कद्दूकस करके या पीस कर हम डाल देते हैं। तो यहाँ पर प्याज अच्छे से पक जाएगा और उसी के साथ ही हम यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी ऐड कर देंगे और यहाँ पर हम पिंच ऑफ ही जो है लाल मिर्च को ऐड करेंगे क्योंकि लाल मिर्च हम ज़्यादा सब्जियों में ऐड नहीं करते हैं। हल्का फुल्का कलर देने के लिए इतनी सी ही ऐड करते हैं। और उसके बाद यहाँ पर ऑलरेडी राजमा में नमक था और बाद में हम राजमा चेक करेंगे ना तब इसमें नमक डालेंगे, तो वैसे ही इसमें हल्का सा नमक डाल दिया है ताकि जो मसाला है अच्छे से भुन जाए। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रेवी तैयार हो जाएगी। इस ग्रेवी में आप कोई भी चाहे राजमा हो चाहे छोले हों कुछ भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने तीन टमाटर की प्यूरी ऐड करके पहले से ब्लेंड करके रखी हुई थी, अब उसको हम ऐड कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इस मसाले को अच्छे से पकने देंगे। अब टमाटर को भी बहुत अच्छे से पकाना है, इसका कलर बहुत अच्छा हो जाए ना तब तक आप इसको पका लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल आप जैसे तड़का तैयार हो चुका है, बहुत बढ़िया एक मसाला बनकर तैयार हुआ है। दो से तीन मिनट ही लगे थे, बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाया है। तब तक एक स्पेशल सा मसाला तैयार कर लेते हैं। काली मिर्च ऑलरेडी थी पिसी हुई इसी में, और इसमें अब हम डालेंगे साबुत धनिया। साबुत धनिया अगर किसी भी सब्ज़ी में डाला जाए ना तो इतना ज़्यादा टेस्टी उसका एक खुशबू भी आती है और टेस्ट भी आता है। आप इसमें ज़रूर ट्राई कीजिए। हल्का सा भूनने के बाद अगर आप इसको पीसेंगे ना, आ, हमने यहाँ पर जो है हल्का सा ही कूट लेना है, तो ये बहुत बढ़िया तरीके से कुट भी जाता है और सब्ज़ी में जो है बहुत अच्छे तरीके से मिल जाता है। तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे राजमा और यहाँ पर आलू। आलू यहाँ पर हमने राजमा के साथ ही कट करके उबाल दिए थे।
बस अब क्या करना है राजमा भी उबल चुके हैं, आलू भी उबले हुए डाले थे तो सब्ज़ी बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो ये जो राजमा की सब्ज़ी है ना थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है और इस वजह से हमने इसमें थोड़ा सा जो है एक कप पानी भी बाद में ऐड करना है। आप अपने हिसाब से इसकी ग्रेवी को थिक भी रख सकते हैं। अगर आप चावल के साथ खाना चाहते हैं तो थोड़ी सी जो है पतली अगर रखेंगे तो बाद में थोड़ी थिक हो जाएगी, क्योंकि इसको अभी पकने में हम पाँच से सात मिनट तो पकाएँगे और तभी इसका ज़्यादा जो है मज़ा आएगा। तो ढककर इसको पाँच सात मिनट के लिए पका देते हैं। तो पाँच सात मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसका ऑयल बिल्कुल अलग हो चुका है, पहले से गाढ़ी हो चुकी है। तो यहाँ पर हमने एक जो है इसकी जो तरी कह सकते हैं इसको थोड़ा सा अलग रख लिया। कई बार क्या होता है ना, ओवर कुक्ड हो जाती है और या फिर ना राजमा की तरी अगर गाढ़ी हो जाए ना, तब आप जो एक्स्ट्रा तरी आपने रखी हुई है ना, वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा ना, राजमा बहुत ज़्यादा आपको थिक नहीं लगेंगे। अब हमने जो मसाला तैयार किया था लास्ट में हम वो मसाला इसमें ऐड करेंगे। बहुत ही ज़्यादा, एक तो ना बहुत बढ़िया खुशबू आती है, टेस्ट सच में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग हो जाता है। तो आप इसको ज़रूर ऐड कीजिएगा। और यहाँ पर हमारे राजमा तो बनकर तैयार हैं। तो अब हम बनाएंगे चावल, वो भी नमक वाले, जो अनियन हम राइस कहते हैं ना, घर में कैसे बनते हैं वो। उससे पहले ना हम राजमा का जो एक बार ना एक बार टेस्ट देख लें कि इसमें किसी चीज़ की कमी तो नहीं। तो हमें थोड़ा सा नमक कम लगा तो यहाँ पर हमने सेंधा नमक ऐड कर दिया। और यहाँ पर अब हम फिर से इसको ना थोड़ा सा आप 10-15 सेकंड के लिए पकाएं, उसके बाद ढक कर रख दें। जब खाना हो दोबारा गर्म करें। तो चलिए अब चलते हैं चावल बनाने की तरफ। तो हमने यहाँ पर सोचा राजमा के साथ चावल बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। हमारे घर में जो है हमेशा ज़ीरे वाले और जो अनियन वाले राइस ही बनते हैं। जो बिल्कुल बॉयल्ड राइस होते हैं ना, वो बहुत ही कम पकते हैं, जो बिना किसी इंग्रेडिएंट के होते हैं। तो यहाँ पर स्लाइस्ड कट किया हुआ हम अनियन डाल देंगे, उससे पहले ज़ीरा डाल दिया था। अनियन को बहुत अच्छे से सौते करना है और इसकी अगर आप स्लाइस्ड में कट करेंगे ना पतले पतले, तो इसकी एक एक जैसे लेयर निकलेगी जो चावल में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगती है। तो कोशिश कीजिएगा इतना पतला काटें कि इसकी लेयर्स निकलनी शुरू हो जाए। उसके बाद इसको पकाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम चावलों को पकने के लिए रख देते हैं। साथ ही साथ जो है मेरा बेटा बोल रहा था कि उसको बहुत ज़्यादा भूख लगी है। मैंने सोचा अभी थोड़ी देर के लिए रुक जाओ, राजमा बनकर तैयार है, चावल बन जाएंगे। अगर आप रोटी खाना चाहते हो तो रोटी खा लो। तो साथ साथ यहाँ पर प्याज अच्छे से जो है भुन जाएंगे। और यहाँ पर मैं एक और बात बता दूँ, अगर आप ना हल्का सा नमक पहले डालते हैं किसी भी मसाले को पकाने से पहले, तो वो बहुत जल्दी चीज़ें पक जाती हैं। तो यहाँ पर आप जो है हल्की सी यहाँ पर मिर्ची भी हमने ऐड की है, हल्की सी एक जो मिर्ची होती है बिल्कुल बारीक बारीक कट करके उसको डाल दिया है। उसके बाद ना हम इसमें नमक ऐड कर देंगे।
नमक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जो है प्याज अच्छे से पक जाएँगे। उससे पहले यहाँ पर मैं आपको चावल दिखा देती हूँ। हमने बहुत बड़े बड़े चावल नहीं लिए हैं। इस बार हमारे घर में ये चावल अवेलेबल थे तो हमने ये एक बड़ा गिलास जो धोकर रख लेना है। और यहाँ पर चावल अच्छे से जो है आप देख सकते हैं थोड़े से क्रिस्प हो चुके हैं। नमक डालकर ना हल्का सा इसको और पका देंगे और उसके बाद एक गिलास चावल है तो दो गिलास पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। बस हमेशा यही होता है, चाहे कुछ भी हो आपको डबल पानी डाल देना है। चावल हमेशा खिले खिले बनेंगे, चाहे आप कुकर में बनाएँ चाहे ओपन बनाएँ, जिसमें मर्ज़ी बनाएँ। ये अगर आप रेशियो याद रखेंगे ना तो कभी भी चावल जैसे ज़्यादा चिपचिपे बनते हैं, ज़्यादा खिले खिले नहीं बनते, कच्चे रह जाते हैं, बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, तो वो दिक्कतें बिल्कुल नहीं आएँगी। तो चावल धो लिए थे और पानी को पानी डालने के बाद ना एक उबाल ज़रूर दें। पानी अगर आप उबले हुए में डालेंगे ना तो चावल बहुत जल्दी पकेंगे और आप देखेंगे कि चावल खिले खिले बनेंगे। तो सारे हम यहाँ पर चावलों को डाल देते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से एक मिक्सचर तैयार हो चुका है। अच्छे से हिला देंगे बस ढककर इसको पाँच से सात मिनट के लिए। हम लो फ्लेम पर बनाते हैं तो हमें आठ से दस मिनट लग जाते हैं। हम चाहे सब्जी सब्जी हो, चावल हो, कुछ भी, हम लो फ्लेम पर पकाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आठ से नौ मिनट के बाद और दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसको भाप में भी रखा है। तो चावल देखिए बहुत ही ज़्यादा जो है खिले खिले से बने हैं और जो राई जो हमने अनियन डाले थे वो भी बहुत ही ज़्यादा एक स्लाइस्ड में दिख रहे हैं। तो आप ऐसे बना सकते हैं चावल। अगर रेसिपी पसंद आई है तो मुझे ज़रूर बताइएगा। तो फटाफट से ना अब थाली तैयार कर लेते हैं। तो लंच की थाली थी ये, तो आप लंच में चावल खाएं ज़्यादा बेटर है। तो मेरे को तो बहुत भूख लगी थी, मैंने अपनी थाली तैयार कर ली।